Hello and welcome to the Royal Gamer YouTube channel. तो गाइज आज के इस वीडियो में हम unboxing करने वाले हैं स्टूडियो बैकग्राउंड स्टैंड और Green Screen की। आप इसको Green Screen stand भी कह सकते हैं। तो गाइज हमने, मैंने इसको अपने यूट्यूब चैनल पे लाइव स्ट्रीम में जो हम क्रोमा की यूज करके बैकग्राउंड को रिमूव करते हैं उसमें मैं यूज करूंगा इसको, और हो सकता है कि कई वीडियोस में मैं इसको बैकग्राउंड में भी यूज कर सकता हूं। तो चलिए हम अपनी unboxing को स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज़ ये है हमारा डिजिटेक स्टूडियो बैकग्राउंड स्टैंड, इसको हम Green Screen stand भी कहते हैं। तो गाइज़ ये मुझको कुछ इस तरह की पैकिंग में मिला है और आगे आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये हमारी Green Screen है जो कि एट फीट गुणा बारह फीट की लंबाई चौड़ाई में मुझे मिला है। तो गाइज़ इसकी unboxing से पहले आपको बता देता हूँ कि इस वीडियो में मैं आपको पूरा जो स्टैंड है उसको असेंबल करके उसके साथ में हमको Green Screen उस पर किस तरह से लगाना है, किस तरह से क्लिप्स लगानी है वो सब बताऊँगा। और इसके साथ में हमको कंप्यूटर पे हमको इसको किस तरह से streamlabs obs पे सेट करना है वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप प्लीज़ पूरा वीडियो देख लीजिएगा। तो गाइस कटर की सहायता से हम इसको यहाँ से काट लेते हैं और मैंने इसको यहाँ से इस बॉक्स को खोल रहा हूँ यहाँ से। तो सबसे पहले गाइस मैंने जैसे इसको निकाला तो यहाँ पे हमको एक इसको कैरी बैग हमको मिला है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए। तो गाइस ये जो कैरी बैग है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और इसको हम इजीली कहीं पे भी कैरी करके पूरे स्टैंड को ले जा सकते हैं। तो गाइस हमने इस चेन को यहाँ से खोल लिया है और यहाँ पे हमको अंदर दिख रहा है हमारी पॉलीथीन बैग में कि ये हमारी जो है स्टैंड है वो दिख रहे हैं यहाँ पे, और चैन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और ये हम बाहर निकाल लेते हैं। ये हमारा एक्चुअली में फाउंडेशन है स्टैंड का। इसमें बेसिकली हमको दो फाउंडेशन देखने को मिलेगा, ये हमारा एक फाउंडेशन है। तो गाइज इसमें हमको बेसिकली दो स्टैंड हमको मिलेंगे फाउंडेशन वाले, एक ये है, एक और आप ये देख पा रहे हो, एक और ये एक और निकला है। तो दो बेसिकली ये स्टैंड है फाउंडेशन वाले। और गाइज ये इसके तीन रॉड्स हैं। तो गाइज हमको जो हमारे बॉक्स में हमको ये इक्विपमेंट देखने को मिलते हैं। अब मैं जल्दी से इनको असेंबल करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से असेंबल होता है।
तो गाइज आप जैसा कि ये देख पा रहे हो ये दो फाउंडेशन है हमारे स्टैंड के। इन्हीं फाउंडेशन के ऊपर हमारा जो ये जो तीन रॉड्स हैं इनको हम माउंट करते हैं। यहाँ से आप इनको एक्सटेंड भी कर सकते हो।
ये इसका फर्स्ट एक्सटेंडेड है और ये इसका सेकंड एक्सटेंडर है। तो आप इसको काफ़ी, ये कैमरे के फ्रेम में नहीं आ पाएगा एक्चुअली में, इसको हम काफ़ी ऊपर तक हम अपनी इच्छा के अनुसार एक्सटेंड कर सकते हैं। और गाइस अगर बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो काफ़ी हैवी बिल्डेड है और काफ़ी मजबूत है ये ये कहीं पे भी जाने वाला नहीं है, काफ़ी मजबूत है दोनों के दोनों बेस, और ये रॉड भी काफ़ी मजबूत है। अब ये जो रॉड है गाइस, ये जो है इसमें एक साइड में ऐसा है, एक साइड में ऐसा है और एक साइड में ऐसा है, तो ये जो है कि कोने वाला है। तो इसमें देखिए इसको, ये जो नट्स है इस नट को हम यहाँ पे लगाएंगे। ये मैंने यहाँ पे नट लगा दिया ये, और यहाँ पे मैं इसको फिट कर देता हूँ। गाइस बेसिकली मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं इसमें अभी आ, दो ही रॉड लगाने वाला हूँ, तीसरा रॉड नहीं लगाऊंगा, क्योंकि दो रॉड में मेरा जो कैमरे का पूरा जो एंगल है वो पूरा कवर हो जाएगा, मुझे तीसरी रॉड की ज़रूरत नहीं है। तीसरी रॉड लगाने से होता क्या है यार गाइस, काफ़ी लंबा हो जाएगा और काफ़ी दिक्कत आती है फिर, और उसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं तीसरी को इंस्टॉल नहीं करूँगा, मैं ओनली दो को इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो हमने जैसे इसको लगा दिया है, तो मैं अब इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, और ये जो हमारा सेकंड रोड है कोने वाला, इसको लगाएंगे, और जो बीच वाला है हमारे यूज़ नहीं आएगा अभी। तो जो ये दूसरा कोने वाला रोड है उसमें एक इस तरह का ये है और ये एक इस तरह का है, तो ये कोने का है, इसी में यहाँ पे छेद दिया हुआ है, तो उस छेद को हम यहाँ पे लगा देंगे, यहाँ लगाएंगे इसको। लेकिन इसको लगाने से पहले हमको क्या करना है कि इसको हमको जो है ये इसको हमको इस तरह से घुमा के हम इसको अटैच कर देते हैं इससे। तो गाइज ये हमारा यहाँ पे अटैच हो गया है। थोड़ा सा मैं इसको सेट कर लेता हूँ, हाँ इस तरह से ये हमारा अटैच हो गया है। अब अटैच होने के बाद में गाइज मैं इसको इसको इधर ले लेता हूँ और इसको इस पे फिट करता हूँ। तो गाइज ये हमने यहाँ पे इसको यहाँ पे कस दिया है मैंने, और हमने इसको यहाँ पे फिट कर दिया है, और मैं इसको यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ।
तो गाइज ये हमारा जो स्टैंड है हमने यहाँ पे सेट कर दिया है अभी। अब हमको बेसिकली क्या करना है कि इसके ऊपर हमारी जो है Green Screen को हमको डाल देना है। अब Green Screen का मैं आपको बता दूं कि जो मैंने Green Screen मंगाई है वो Green Screen का जो साइज है एट फीट तो वो चौड़ा है और बारह फीट लंबा है। तो हम इसको क्या करने वाले हैं कि इस पे जब हम इसको माउंट करेंगे तो Green Screen को क्या करेंगे कि हम डबल कर लेंगे, डबल करके इस पे माउंट करने वाले हैं। सिंगल माउंट करेंगे तो सिंगल क्या है, काफ़ी पतला है ये, तो सिंगल से बात नहीं बनेगी, इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिलेगी आपको। और हमको क्या है कि इसको डबल करके ही बांधना होगा। और ये जैसा कि आप देख पा रहे हो ये मेरे हाथ में जो Green Screen है इसको मेरे को जल्दी से मैं डबल कर लेता हूँ और मैं इसके ऊपर लगाता हूँ। तो गाइज Green Screen को अच्छी तरह हमको हमारे स्टैंड पे सेटअप करने के लिए हमको कुछ इस टाइप के जो, जैसा कि आप देख पा रहे हो, इस टाइप के हमको कुछ क्लिप्स चाहिए होंगे जिसको कि हम हमारे पाइप पे लगा देंगे, जिससे कि हमारा क्या है Green Screen स्टेबल हो जाएगा, हिलेगा नहीं, उड़ेगा नहीं। तो हम इसको लगा देते हैं। तो मैं इसको पूरा सेटअप करके फिर आपको एक बार दिखाता हूँ कि हम किस तरह से इसको सेटअप कर दिए हैं। तो गाइज जैसा कि आप देख पा रहे हो मैंने ये जो दो क्लिप तो मैंने क्या है ऊपर लगा दी है ये, ठीक है, और लेफ्ट में लगा दिए हैं दो क्लिप, ठीक है, जिससे कोने में सेटल हो गया है। तो गाइज ये राइट का देख रहे हो, राइट में भी मैंने क्लिप लगा दिया है। तो गाइज हमारी ये इस तरह से कुछ हमारी Green Screen जो है वो रेडी हो चुकी है ये। तो अब हमको क्या करना है कि हमारा जो हार्डवेयर का पूरा काम है वो हो चुका है, हमारी Green Screen बिल्कुल सेटअप है। अब हमको जो स्ट्रीमलैब OBS में है, हमको हमारे सॉफ्टवेयर में कुछ सेटिंग करनी होगी जिससे कि हमारी जो प्रोफेशनल क्वालिटी की हमको इफेक्ट्स क्रोमा की का मिले। तो इसके लिए अब मैं आपको लेके चलता हूँ कंप्यूटर की स्क्रीन पे और वहां मैं बताता हूँ कि हमको वहां पे क्या-क्या सेटिंग करनी है और किस तरह से उसको सेट करना है।
तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैंने जो अपना कैमरा है वो मैंने अपने मॉनिटर पे माउंट किया हुआ है, वहाँ से ही सबसे बेस्ट रहता है। तो मैंने मॉनिटर को पे मेरे कैमरे को माउंट कर रखा है।
गाइस हमको सबसे पहले क्या करना है कि हमको राइट क्लिक करके स्ट्रीमलैब OBS को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन कर लेना है। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है तो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, आपको यहाँ पे करना है। इसके बाद में हमको हमारा जो वेबकैम है उसको चूज कर लेना है। मेरा यहाँ पे Logitech C nine double two मेरा वेबकैम है, तो मैं इसको राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाता हूँ और उसके बाद में यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर वीडियो के ऑप्शन पे जाना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे एक विंडो ओपन होगा। इस विंडो को ओपन करके आपको यहाँ पे कैमरा कंट्रोल ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको ये जो है ना ये फुल जूम करना है। नॉर्मली आपका इस तरह का रहेगा, जैसे ही आप इसको जूम कर देते हैं तो आपके का जो कैमरा जो देख रहा है ना उसको वो जूम कर देगा। अब इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर हमारी Green Screen पूरे कैमरे को कवर नहीं कर पा रही है तो इसके द्वारा हमारी जो स्क्रीन होती है वो पूरे कैमरे को कवर कर लेती है और जो राइट लेफ्ट में या ऊपर अगर कोई भी एंगल बचा हुआ होता है तो वो इसमें कवर हो जाता है। इसके बाद में गाइस हमको अप्लाई और ओके कर देना है और उसके बाद में यहाँ पे हमको कर देना है डन। तो गाइस अब हमको क्या करना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे फिल्टर्स पे जाना है। फिल्टर्स पे जाने के बाद में गाइस यहाँ पे हमको ये प्लस का एक ऑप्शन है, इस पे प्लस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिल्टर टाइप पे हमको नीचे जाके हमको क्रोमा की मिलेगा, इस क्रोमा की पे जाना है और हमको ओके कर देना है। अब ओके करने के बाद में गाइस हमारे सामने ये इस तरह का ये यहाँ पे आ गया है, ठीक है। अब हमको गाइस करना क्या है कि ये जो पीछे आपको बैकग्राउंड दिख रहा है ना, इस बैकग्राउंड को हमको बिल्कुल ही ब्लैक कर देना है। तो इसको ब्लैक करने के लिए आपको यहाँ पे जो सिमिलैरिटी का ऑप्शन होता है, हमको इसको आगे पीछे अपने हिसाब से आपको एडजस्ट करना है। तो मैं यहाँ पे इसको आगे करता हूँ और मैं गाइस यहाँ पे इसको 435 पे इसको सेट कर देता हूँ। इसके बाद में आप यहाँ पे इसकी स्मूथनेस को रख सकते हो। मैं थोड़ी सी इसको बढ़ाऊंगा, ज़्यादा नहीं बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मेरी स्मूथनेस यहाँ सेट कर दी है और यहाँ पे की कलर स्पिल का एक ऑप्शन आता है, तो इसको हमको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। मैं इसको नहीं छेड़ रहा हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे कैपेसिटी आती है, मैं कैपेसिटी को 100 रख रहा हूँ। और यहाँ पे जो आता है ऑप्शन कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस और गम्मा का आता है, तो इसको यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। तो गाइज ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे सेट कर ली हैं। तो गाइज एक्चुअली में हमको इस तरह से सेटिंग करनी है कि हमारा जो देखिए पूरा जो पीछे का है वो बिल्कुल ब्लैक हो जाना चाहिए, ठीक है। ब्लैक होने के बाद में अब जो आप ये बॉर्डर देख रहे हैं, यहाँ पे बॉर्डर पे कोई भी लाइनिंग वगैरह यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब हम इसको यहाँ पे कर देते हैं डन। इसके बाद में हम इस जो अब हम देख लेते हैं कि हमारी जो स्क्रीन पे जो सेटिंग है वो किस तरह से आ रही है, ठीक है। तो अगर हमारी पूरी तरह से सेट नहीं होती है तो हमको क्या करना है एक्चुअली में कि हमको एक गेम ओपन कर लेते हैं और उसके हिसाब से हम इसको एडजस्ट करेंगे। तो आपको मैनुअली थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ये बिल्कुल एक्यूरेटली हो जाता है। आपको इन्हीं ऑप्शन को चूज करना है और मैं इसको अभी कर देता हूँ डन। आ, तो गाइज आप, आप जैसा कि सामने देख पा रहे हो कि पीछे का बिल्कुल जो है बैकग्राउंड वो रिमूव हो चुका है और हमारा जो देखिए आप कहीं पे भी कुछ भी कोई डिस्टर्बेंस नहीं आ रहा है। मेरा एक्चुअली मैं दिख रहा हूँ और पीछे गेम पूरा दिख रहा है आपको और कोई भी आपको बैकग्राउंड यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो आप गाइस एक चीज़ और इम्पोर्टेंट ध्यान रखनी है आपको कि जो आपके सामने वाली लाइट है ना, वो सामने वाली लाइट आपको यूज़ करनी है और जो आपने Green Screen लगाया है उसके पीछे अगर आपका कोई लाइट है तो उस लाइट को आपको बिल्कुल भी नहीं चलाना है। अगर आप उसको चलाते हैं तो आपका जो Green Screen है वो बिल्कुल भी ढंग से काम नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है कि आप जहां बैठे हैं तो आपके सामने जो है, सामने से आपके ऊपर एक लाइट आनी चाहिए आपके फेस पे, जो कि आपके फेस को और आपके जो Green Screen है उसको टच करेगी। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको बेसिकली बता दूं कि मैं ओनली एक मेरे सामने जो है एक ट्यूबलाइट ओनली जल रही है यहाँ पे, एलईडी वाली वो भी, ठीक है, और 18 वॉट की ट्यूबलाइट है वो वो जल रही है ओनली। और उससे देख लीजिए आप काफ़ी अच्छा ये हमको रिजल्ट दे रही है यहाँ पे क्रोमा की का। तो गाइज होप करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने जो बताया और मैंने जो unboxing की है Green Screen के स्टैंड की और Green Screen की, वो आपको अच्छी लगी होगी। और अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और एक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। And thanks for watching Royal Gamer YouTube channel.